हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। सेंट्रल गवर्नमेंट की परमानेंट वैकेंसी जिसमें काफ़ी पोस्ट पर वैकेंसी जारी की गई है। कोई भी मास्टर डिग्री पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, Fresher बिल्कुल eligible रहेंगे। इस वीडियो में हम कवर करेंगे जहां पर मास्टर डिग्री मांगा गया है, साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स के किसी भी सब्जेक्ट से। नॉन टीचिंग पोजीशन रेगुलर बेसिस पर ये वैकेंसी है। SC, ST, PWD, female candidate की कोई भी फीस नहीं लगेगी। आप किसी भी राज्य के कैंडिडेट हैं, यहाँ पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी इसमें लेवल टेन के अकॉर्डिंग रहने वाली है, जहाँ पर आप आवेदन करेंगे नाइन्टी थाउजेंड तक सैलरी आपकी बनेगी। चलिए देख लेते हैं पूरा जो है नोटिफिकेशन देखेंगे, कहाँ से वैकेंसी जारी की गई है, वो सारी चीज़ें हम इसमें समझने वाले हैं। सबसे पहले जो है मैं आप लोगों को यहाँ बता देती हूँ कि एप्लीकेशन फ़ीस जो है S C, S T, P W B D, female candidate and regular staff की कोई भी फीस नहीं ली जाएगी, ठीक है, ज़ीरो रुपीज़, कोई फीस नहीं ली जाएगी। लेकिन इसमें जो जनरल कैटेगरी हैं, ई डब्ल्यू एस हैं, ओ बी सी हैं, तो सोच समझ के जो है फॉर्म अप्लाई करिएगा, उनकी फ़ीस जो है बिल्कुल वन थाउजेंड रुपीज़ रखी गई है। सैलरी भी अभी हम देखेंगे डिटेल में। ऑनलाइन एप्लीकेशन ऑलरेडी स्टार्ट है 26 अक्टूबर 2024 से, लास्ट डेट जो है 23 नवंबर 2024 रखी गई है। इसमें जो है name of the post assistant registrar की है। नंबर ऑफ पोस्ट इसमें दो हैं, एक अनरिजर्व कैटेगरी की है, एक ओबीसी कैटेगरी की है। ग्रुप ए की वैकेंसी है, लेवल टेन के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी। फोर्टी ईयर तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। केवल मास्टर डिग्री 55% मार्क्स के साथ में होना चाहिए, बस इतना ही मांगा गया है, कोई अनुभव इसमें नहीं मांगा गया है, ठीक है। और भी कई पोस्ट हैं। वैकेंसी कहाँ से जारी की गई है, तो वैकेंसी दक्षिण bihar केंद्रीय विश्वविद्यालय, central university of south Bihar से ये वैकेंसी जारी की गई है। Advertisement for faculty and non teaching position, ये आपको नज़र आ ही रहा है। इसी में जो है आप लोगों को डिटेल में एडवर्टीजमेंट दिखाई देगा और कैसे अप्लाई करना है तो क्लिक here to apply यहाँ पर दिया हुआ है। अब बाकी जो है पोस्ट देख लेते हैं, बाकी और भी कई पोस्ट हैं जिसमें आवेदन कर सकते हैं। असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए कोई भी जो है इसमें अनुभव नहीं मांग रहे हैं, केवल मास्टर डिग्री आपने किसी भी सब्जेक्ट से किया है, 55% या इससे अधिक आपके होने ज़रूरी हैं। ग्रुप ए की वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी जो है वैकेंसी है। उसके बाद जो है हिंदी ऑफिसर्स की जो वैकेंसी है, तो इसमें जो है जिन्होंने मास्टर डिग्री हिंदी से किया है, इंग्लिश से किया है, दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। एक पोस्ट अनरिजर्व कैटेगरी की है, लेवल टेन के अकॉर्डिंग इसमें सैलरी है, फोर्टी ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन करेंगे। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, यानी कि आपका जो है एक एग्ज़ाम होगा, उसके थ्रू आपका सिलेक्शन। अभी जो है इसमें मास्टर डिग्री के साथ में और क्या मांग रहे हैं, मास्टर डिग्री अगर आपने हिंदी से किया है और इंग्लिश एक सब्जेक्ट के रूप में आपने पढ़ा होना चाहिए, ठीक है। मास्टर डिग्री अगर आपने इंग्लिश से किया है तो हिंदी कंपलसरी इलेक्टिव सब्जेक्ट के साथ में पढ़ा होना चाहिए, चाहे किसी भी मीडियम से आप हों। उसके बाद देखें, master degree of a recognised university in any subject. Master degree आपने किसी भी सब्जेक्ट से किया है, हिंदी से किया है, इंग्लिश से किया है, चाहे आप हिंदी मीडियम हैं या इंग्लिश मीडियम हैं, तो इंग्लिश जो है वो आपने एक इलेक्टिव सब्जेक्ट के रूप में पढ़ी हो या फिर हिंदी आपने जो है एक इलेक्टिव या कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में पढ़ी हो, ठीक है। तो कई ऑप्शन हैं यहाँ पर आप लोगों को बता देती हूँ। मास्टर डिग्री आपका जो है हिंदी या इंग्लिश से होना चाहिए। अगर हिंदी से है तो इंग्लिश आपने एक कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा हो, अगर आपने इंग्लिश से किया है तो हिंदी आपने कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा हो, ठीक है। तो अब आप देख लेंगे। साथ में जो है इसमें, इसके अंतर्गत जो है तीन साल का टीचिंग एक्सपीरियंस मांग रहे हैं हिंदी या इंग्लिश, तो जिनमें मास्टर डिग्री मांगा गया है। ये वैकेंसी पोस्ट दो मैंने आप लोगों को दिखा दी है, असिस्टेंट रजिस्ट्रार और साथ में हिंदी वाली, ठीक है। लोअर डिवीज़न क्लर्क के लिए जो है, जो कि ग्रुप सी की वैकेंसी है, लेवल टू के अकॉर्डिंग सैलरी है, थर्टी टू ईयर इसमें कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, थर्टी टू ईयर तक के कैंडिडेट। इसमें जो है बैचलर डिग्री यानी स्नातक और इंग्लिश टाइपिंग आपकी थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट या फिर Hindi typing thirty word per minute होनी चाहिए, कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। लाइब्रेरी अटेंडेंट की भी देख लें, अगर कोई कैंडिडेट है थर्टी टू ईयर तक के कैंडिडेट, लेवल वन के अकॉर्डिंग सैलरी रहेगी इसमें। ग्रुप सी की पोस्ट है ये, नंबर ऑफ पोस्ट इसमें दो हैं, एक अनरिजर्व कैटेगरी की है और एक एससी कैटेगरी की है। तो इसमें क्या मांग रहे हैं, ट्वेल्थ पास आप होने चाहिए, सर्टिफिकेट कोर्स आपका लाइब्रेरी साइंस में होना चाहिए, एक साल का आपका अनुभव होना चाहिए किसी यूनिवर्सिटी का, कॉलेज का, किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, इंस्टीट्यूशन का, लाइब्रेरी का, ठीक है। बेसिक नॉलेज कंप्यूटर की मांग रहे हैं। M T S multitasking staff की वैकेंसी है, तो इसमें तो टेंथ पास और, और साथ में I T I पास होने चाहिए, आवेदन कर सकते हैं। ग्रुप सी की पोस्ट है, थर्टी टू ईयर तक के कैंडिडेट। तो खासकर जो ये वीडियो जो कि किसी भी सब्जेक्ट से मास्टर डिग्री आपने किया है, आपके पास कोई अनुभव नहीं है, किसी भी राज्य के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं असिस्टेंट रजिस्ट्रार के लिए, ठीक है।
बाकी जो है मैंने आप लोगों को दिखा ही दिया है कि इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस है S C S T P W B D female candidate की नहीं लग रही है। तेईस नवंबर लास्ट डेट रहने वाली है। ये जो है, ये सभी पोस्ट हैं जिसमें वैकेंसी है, कितनी वैकेंसी है ये भी इसमें दिखाया गया है। एक और वैकेंसी है जिसमें बैचलर डिग्री स्टैटिस्टिक्स में होनी चाहिए या फिर मैथमेटिक्स के साथ में स्टैटिस्टिक्स आपने पढ़ी हो सब्जेक्ट के रूप में, या फिर बैचलर डिग्री इकोनॉमिक्स के साथ में स्टैटिस्टिक्स वाले अप्लाई कर सकते हैं, या कॉमर्स के साथ में स्टैटिस्टिक्स वाले। इसमें भी जो है वो कोई अनुभव नहीं मांग रहे हैं। और ये ग्रुप सी की है, इसमें एक वैकेंसी है अनरिजर्व कैटेगरी की, लेवल फाइव के अकॉर्डिंग सैलरी है, थर्टी टू ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, तो ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दिया जाएगा। जो भी कैंडिडेट आवेदन करने के इच्छुक रहेंगे, आप लोग जो है सबसे पहले इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे और यहाँ पर आप लोगों को एडवर्टीज़मेंट अप्लाई करने का ऑप्शन कहाँ से मिलेगा, तो इसमें यहाँ पर देखेंगे आप रिक्रूटमेंट सेक्शन, इसके आगे न्यू लिखा हुआ है, इस पर आप लोग क्लिक कर लेंगे। और उसके बाद जो है यहाँ पर advertisement for faculty and non teaching position, ठीक है, ये नज़र आ ही जाएगा, इस पर क्लिक कर लेना है। अप्लाई करने का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर दिखेगा। ठीक है, और डिटेल में एडवर्टीज़मेंट पढ़ सकते हैं। बाकी S C S T P W B D certificate के लिए यहाँ पर क्या निर्देश हैं ये देख सकते हैं, ओ बी सी के लिए, ई डब्ल्यू एस के लिए, सभी के लिए। ठीक है, general instructions for filling application form, कैसे एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपको फिल करना है, तो ये चीज़, ठीक है, पूरा जो है देखें, पढ़ें और उसके बाद ही जो है अप्लाई करें, क्योंकि फ़ीस जो है जनरल कैटेगरी, ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी की वन थाउजेंड रुपीज़ है, तो सोच समझ के ही फॉर्म अप्लाई करिएगा। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.